Hello student, welcome back in class tenth computer class. आज हम लोग session 7 inserting graphical object and illustration के बारे में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि इंट्रोडक्शन क्या दिया हुआ है। तो आप you write an article, report, newsletter और type any document including some form of graphics, make the document more interesting in a report. You may want to cooperate a graphics, corporate performance or an industry. The facility to insert graphics, chart, image and multimedia element into a document is a part of charm and power of every major word processing program. These features are generally known as object. The object can be almost in any form. Text can be generated as computer file, sound, music, drawing, document, spreadsheet, etc. तो ग्राफिक्स है क्या? एक ऐसा फॉर्म जिसका हम इस्तेमाल करके अपने डॉक्यूमेंट को, यानी वर्ड प्रोसेसिंग में इस्तेमाल करके अपने डॉक्यूमेंट को मोर अट्रैक्टिव बनाते हैं। जैसे क्लिप आर्ट, क्लिप आर्ट हो गया, क्लिप आर्ट इमेज या कुछ चार्ट या डायग्राम एसेट्रा इस्तेमाल जब हम करते हैं अपने डॉक्यूमेंट में, जिससे हमारा डॉक्यूमेंट काफ़ी सुंदर और बेहतर बनता है, उसे बोलते हैं ग्राफिक्स, यानी ग्राफिकल ऑब्जेक्ट। ग्राफिकल ऑब्जेक्ट में हम सबसे पहला देख लेते हैं क्लिप आर्ट, कि क्लिप आर्ट क्या होता है। तो clip art is a predefined image available for the user used in a document. तो क्लिप आर्ट क्या है? पहले से बना हुआ डॉक्यूमेंट है या ऐसा फिगर है जो कि हम इस्तेमाल करते हैं अपने कंप्यूटर में। For example, if you would like to create a greeting card for your friend, you can use clip art such as balloon, flower, etc along with text message. You can use the clip art gallery built in within the word processor.
तो हम कोई भी ऐसा ग्रीटिंग कार्ड या कुछ भी ऐसा बना रहे हैं तो उससे रिलेटेड हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में ऐड कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हमारे काम की चीज़ें यानी हमारे सारे यूज की उसमें क्लिप आर्ट मौजूद नहीं है तो हम ऑनलाइन भी क्लिप आर्ट डाउनलोड कर सकते हैं। Open clip art O R G से, पी डी क्लिप आर्ट से, क्लिकर से, फ्री क्लिप आर्ट नाउ से, डब्ल्यू पी क्लिप आर्ट से, <clears throat> इस सब का इस्तेमाल करके हम क्लिप आर्ट डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब इंसर्ट कैसे करेंगे क्लिप आर्ट, इसे देख लेते हैं। तो उससे पहले आप इस टैब को देखिए। इस टैब में आपको इंसर्ट करने के लिए सबसे पहला पहले इंसर्ट टैब पे क्लिक करना होगा। सेकेंड क्लिप आर्ट पे, तो क्लिप आर्ट पे क्लिक करेंगे तो क्लिप आर्ट ओपन हो जाता है। वहाँ से हम सर्च करते हैं, यानी जो भी क्लिप आर्ट हमें चाहिए, जैसे बैलून चाहिए तो लिखेंगे बैलून और गो पे क्लिक करेंगे तो बैलून से रिलेटेड सारे क्लिप आर्ट आ जाएंगे। और डबल क्लिक करेंगे क्लिप आर्ट पे तो हमारा क्लिप आर्ट डॉक्यूमेंट पे इंसर्ट हो जाएगा। चलिए इसी स्टेप को फिर से देख लेते हैं एक बार। सबसे पहला काम क्या करेंगे, open the new document in M S Word, step है यह। Second, click on the insert tab on the ribbon. <coughs> Third, click on the clip art button in the illustration group, the clip art task pane appear. जैसे मैं बताया ना, clip art task pane appear हो जाएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद जैसे भी बताया आपसे, enter the clip art category name in search box. Search box में हम किस कैटेगरी का, किस टाइप का क्लिप आर्ट इस्तेमाल करना चाहते हैं उसे इंटर करेंगे और क्लिक करेंगे गो पे। जब गो पे क्लिक करेंगे तो उससे रिलेटेड सारे क्लिप आर्ट्स ओपन हो जाएंगे। तो once you go click go, a window appear along with list of clip art matching the search keyword. तो सर्च कीवर्ड से मिलता हुआ एक गैलरी ओपन हो जाएगा और हम डबल क्लिक करेंगे उस गैलरी पे यानी उस फोटो पे, तो वह क्लिप आर्ट हमारे डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो जाएगा। एक बार फिर से देख लेते हैं इसे कि हम कैसे करेंगे। इसके लिए सबसे पहला हम क्लिक करेंगे, पहले ओपन करेंगे न्यू डॉक वर्ड डॉक्यूमेंट, फिर click on insert tab, then click on the clip art button in illustration group. उसके बाद enter the clip art category name in the search box, click on go, उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएंगे। डबल क्लिक करेंगे और ये फाइल हमारे वर्ड में <clears throat> इंसर्ट हो जाएगी। सेकेंड है inserting a picture from a picture file. तो पिक्चर फाइल से हम पिक्चर कैसे इंसर्ट करेंगे इसे देख लेते हैं। तो इससे पहले हम इस विंडो को देखते हैं, ये ज़्यादा ज़रूरी है।
देखिए, इसके लिए सबसे पहले हम इंसर्ट में जाएँगे, फिर क्लिक करेंगे पिक्चर पे, और पिक्चर पे क्लिक करने के बाद वही पिक्चर फ्रॉम फाइल ऑप्शन आएगा, ये ओपन करेंगे, फिर अपने फाइल को चूज करते हैं और इंसर्ट पे क्लिक करते हैं। किस पे? इंसर्ट पे क्लिक करेंगे और हमारा इमेज इंसर्ट या पिक्चर इंसर्ट हो जाएगा। चलिए इसे फिर से देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहला तो हम एक वर्ड डॉक्यूमेंट तो ओपन ही करेंगे, उसके बाद क्लिक करेंगे इंसर्ट टैब पे, then picture, then from the file option. जैसे क्लिक करेंगे देखिए इंसर्ट पिक्चर फ्रॉम फाइल जो यह विंडो दिया हुआ है ये ओपन हो जाएगा। यहाँ से जो भी पिक्चर आप चाहिए उसे आप सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो insert picture dialog box will appear, select the picture from any drive folder और नेटवर्क प्लेस इन अ इन्वायरमेंट। वहाँ से हम क्लिक करेंगे, देन क्लिक ऑन इंसर्ट। देखिए यहाँ पे इंसर्ट शो कर रहा है, तो क्लिक ऑन इंसर्ट बटन और selected picture will be inserted in a document. तो इस प्रोसेस से सेलेक्टेड पिक्चर इंसर्ट हो जाएगा डॉक्यूमेंट में। फिर से हम स्टेप को देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले क्लिक करेंगे इंसर्ट टैब पे, देन पिक्चर, फिर then from the file dialog box ये ओपन होगा। तो क्या होगा, the insert picture dialog box will appear, select the picture from any drive. यहाँ भी आपने सेव किया वहाँ से पिक्चर को आप सेलेक्ट कर लेंगे, then click on the insert, ये इंसर्ट पे क्लिक करेंगे और हमारा सेलेक्टेड पिक्चर डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं embedded and link and object. Embedded object किसे कहते हैं, लिंक ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं, इसे हम देख लेते हैं। इससे पहले थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं इसको। तो एम्बेडेड ऑब्जेक्ट, जैसे आप वर्ड का डॉक्यूमेंट बना रहे हैं और इसमें एक चार्ट इंसर्ट करना चाहते हैं जो कि एक्सेल में है बना हुआ, तो आप क्या करेंगे, आप एम्बेडेड ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल करके इस चार्ट को इंसर्ट कर लेंगे और इस ऑब्जेक्ट को बोलते हैं एम्बेडेड ऑब्जेक्ट। यानी कोई जब दूसरे प्रोग्राम से कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे इंसर्ट किया जाता है, लेकिन याद रखिएगा इसमें कोई हम चेंज नहीं कर सकते। जैसे सॉरी चेंज तो कर सकते हैं, अगर हम चार्ट जहाँ पे बनाए हैं एक्सेल में, अगर वहाँ पे कोई चेंज हम कर रहे हैं तो जहाँ पे हमने एम्बेडेड वर्ड में कॉपी किया है यहाँ पे कोई चेंजेज नहीं होगा। मेन में जहाँ बनाया वहाँ तो चेंज हो जाएगा, बट जहाँ पे हमने कॉपी किया यहाँ पे कोई चेंजेज नहीं होती है, एम्बेडेड ऑब्जेक्ट में होता है। और लिंक किसे कहते हैं, जब कोई डॉक्यूमेंट, दो डॉक्यूमेंट यानी एक डॉक्यूमेंट वर्ड में बना रहे हैं, कोई डॉक्यूमेंट ऑलरेडी बना हुआ है, यह डॉक्यूमेंट वन है या टू, इसको हम जोड़ देते हैं यहाँ पे लिंक के थ्रू, इसे बोलते हैं लिंक ऑब्जेक्ट।
अब लिंक ऑब्जेक्ट में फ़ायदा क्या होता है कि सेकंड डॉक्यूमेंट में जो भी हम चेंजेज करते हैं तो जब भी ओपन होगा तो चेंज किया हुआ डॉक्यूमेंट ओपन होता है, जबकि एम्बेडेड ऑब्जेक्ट में ऐसा नहीं होता। एक बार इंसर्ट कर दिए तो डेस्टिनेशन यानी जहाँ पे है उसे कितना भी कोई चेंजेस करिए, यहाँ पे कोई चेंज नहीं होता। बट लिंक ऑब्जेक्ट में क्या होता है, लिंक बनाया है तो जितनी बार हम ओपन करेंगे हमारा फाइल ओपन होता है, तो इसमें जो भी चेंजेस हम करते हैं वो चेंजेस भी होते रहते हैं। तो इसे और डिटेल में देख लेते हैं। लिंकिंग किसे कहते हैं? It is a way to add the file to another file. The linking file can be placed on your computer or you may be link an external file on a web page. You may also link the web pages by including the entire URL to the larger so target document. यानी वर्ड को हम HTML फॉर्म में जैसे बताया ना ऐड कर सकते हैं। In the case of sending such file via email, you need to place both the file in a folder before zipping it and sending across. तो हमें जिपिंग, जिप का मतलब उसे छोटा बना लेते हैं भेजने से पहले। जिपिंग क्या होता है? छोटा बनाने के प्रोसेस को बोलते हैं फाइल के। और एम्बेडेड ऑब्जेक्ट किससे कहते हैं? Embedded, embedding is the way to incorporate the document into existing file. Once document is embedded to another file, they start to exist as a single file. Single file तरह हो जाएगा। Say if the pie chart from the Excel file is embedded in the Word document, you may change the pie chart, then it does not get reflected in the Word document. तो ये बताया वर्ड डॉक्यूमेंट वर्ड कॉपी हो जाएगा, हम कोई चेंज करें तो उसमें रिफ्लेक्ट नहीं होगा, यानी उसमें दिखेगा नहीं। मेन डिफरेंस क्या है इसमें? तो when file are link, then a change in a link file get updated in a destination file. In the case of embedding object, uh, embedding change, the embedded file not do not get reflected on a destination file. You need to manually make the change in the destination file by double clicking to the embedded file. तो इस तरह से आपका यह सेशन खत्म होता है। Thanks for watching.